नमस्कार, आज के इस अध्याय में हम पशुओं में प्रजनन के बारे में चर्चा करेंगे। हमने प्लांट्स में या वनस्पति में किस तरीके से प्रजनन होता है वो पिछले अध्यायों में ऑलरेडी देखा है। अगर इस अध्याय को आप ध्यान से समझने की कोशिश करें तो निषेचन की प्रक्रिया या फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया पर हम गौर करेंगे। आंतरिक और बाह्य निषेचन, इंटरनल और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के बारे में हम चर्चा करेंगे। विविपेरस ओविपेरस ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं, क्लोन क्या है, टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है, तो ये कुछ प्रमुख टॉपिक्स हैं जो हम इस क्लास में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे जाने की कोशिश करें तो हम समझते हैं कि प्रजनन को हम दो तरीके से समझ सकते हैं, लैंगिक या अलैंगिक। लैंगिक मतलब सेक्सुअल और अलैंगिक मतलब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अलैंगिक रिप्रोडक्शन मुख्यतः आपके अमीबा, हाइड्रा इन ऑर्गेनिजम्स में देखा गया है, जो हम आगे इस अध्याय में अध्ययन करेंगे। अभी हम बात करते हैं लैंगिक प्रजनन की, जिसको हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहते हैं। अब सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि प्रजनन क्यों ज़रूरी है। किसी भी प्रजाति को आगे बढ़ाने के लिए, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे ले जाने के लिए हम कहते हैं कि प्रजनन बहुत ही आवश्यक है। जब भी प्रजनन की प्रक्रिया होती है तो गैमीट्स होते हैं और ये गैमीट्स मिलके जाइगोट की फॉर्मेशन करते हैं और इस जाइगोट से एक नया इंडिविजुअल या एक नया ऑर्गेनिज्म, नया स्पीशीज़ जनरेट हो सकता है। तो अब अगर हम मानव की बात करें तो मेल और फीमेल ऑर्गन्स की हम बात करते हैं। तो जो भी प्रजनन की प्रक्रिया है इसमें अगर हम मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की बात करें तो सबसे पहले आपकी टेस्टिस होगी, जिसको वृषण कहा गया है, जिससे स्पर्म डक्ट निकलती है जो कि पेनिस या लिंग में जाती है और इससे शुक्राणु बनते हैं। इस टेस्टिस में शुक्राणु बनते हैं। शुक्राणु मतलब स्पर्म। स्पर्म के स्ट्रक्चर को वापस हम समझें तो उसमें हेड, मिडल पीस और टेल होगा। इसकी टेल इसलिए होती है जिसकी वजह से ये मोटाइल होता है या मूव कर सकता है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है। अब जब भी स्पर्म और ओवा मिलेंगे तब जाइगोट की संरचना होगी और ये जाइगोट वो है जहाँ से एक नई स्पीशीज़ या नए इंडिविजुअल का जन्म होगा। तो ये हो गया आपका मेल प्रजनन तंत्र। अगर हम फीमेल प्रजनन तंत्र की बात करें तो आपका ओवरी होगा, उसमें से ओविडक्ट निकलेगा जो कि यूट्रस में जाके जुड़ेगा। हर ओवरी से ओवा बनता है, हर महीने में एक ओवा अगर हम बोलें तो, और ये ओवा जो होता है ये आपके स्पर्म से मिलेगा। तो जो प्रजनन तंत्र है उसमें हम बोलेंगे कि स्पर्म या शुक्राणु और अंडाणु दोनों का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है। ओवरी या कि अंडाशय से अंडाणु निकलते हैं और ये अंडाणु जो है आपके स्पर्म से फ्यूज़ होते हैं। कई बार ऐसा होता है कि ओविडक्ट ब्लॉक हो जाती है। ओविडक्ट के ब्लॉक होने की वजह से फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया नहीं हो पाती है, इसलिए एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किया जाता है स्पर्म और ओवा का, और उस एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन को एक वीक बाद वापस यूट्रस में रखा जाता है। इस प्रोसेस को टेस्ट ट्यूब बेबी कहा जाता है। तो टेस्ट ट्यूब बेबी जिसमें हम इन विट्रो फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं, मतलब स्पर्म और ओवा को आप बाहर फ्यूज़ करते हैं टेस्ट ट्यूब में और फिर एक हफ्ते बाद उसको इम्प्लांट कर दिया जाता है, उस प्रोसेस को टेस्ट ट्यूब बेबी कहा जाता है। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो किस तरीके से स्पर्म और ओवा फ्यूज़ होते हैं और फिर ये एक फ्यूजिंग न्यूक्लियस की स्थापना होती है। जब स्पर्म्स जो कि मोटाइल है, जो कि मूव कर सकते हैं, वो ओवा से आके या शुक्राणु जो है अंडाणु से आके जुड़ते हैं तो जाइगोट की संरचना होती है और ये जैसा कि हमने बोला बेसिस है जहाँ से नए ऑर्गेनिज्म का जन्म होगा। अगर ओविडक्ट ब्लॉक्ड है तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन किया जाता है या इन विट्रो निषेचन किया जाता है। उस निषेचन की प्रक्रिया से जो जाइगोट बनता है उसको इम्प्लांट किया जाता है। अब जब भी हम निषेचन की प्रक्रिया की बात करते हैं, निषेचन दो तरीके से हो सकता है, आंतरिक या बाह्य, internal fertilization, external fertilization. Internal fertilization वो होता है जो शरीर के अंदर होता है। इसका अच्छा एग्जाम्पल है मानव, फिर काउस, डॉग्स, तो इन सब में इंटरनल फर्टिलाइजेशन देखा गया है। ज़्यादातर जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं जो पानी में रहते हैं, जैसे मेंढक, मछली, स्टारफिश, इन सब में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखा गया है। अगर हम मेंढक की बात करें तो कई सारे हज़ारों एग्स एक बार में दिए जाते हैं, अंडाणु होते हैं, और ये सारे के सारे अंडाणु में प्रजनन की प्रक्रिया नहीं होती है। कुछ ही अंडाणु ऐसे होते हैं जो शुक्राणु से मिल पाते हैं, जो कि ओवा जो है वो एग जो है वो स्पर्म से मिल पाते हैं और फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया पूर्ण होती है। जो बचे हुए एग्स हैं वो धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं। अब यहाँ पर ये समझना ज़रूरी है कि ये पूरा का पूरा प्रोसेस ही एक्सटर्नल होता है। जो एग होते हैं उसके ऊपर जेली लाइक सब्सटेंस होता है ताकि उसको नुकसान ना पहुँचे और वो प्रोटेक्टेड रहे और इस प्रोसेस से वो आगे बढ़े। अब जैसा कि हम देखते हैं, चाहे मछली हो चाहे मेंढक हो, इनके केस में कई सारे एग्स एक साथ दिए जाते हैं, जबकि मुर्गी के केस में वो नंबर लिमिटेड होता है। क्यों? क्योंकि मुर्गी में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा और फ्रॉग में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा। अगर हम एम्ब्रियो किस तरीके से डेवलप होता है उसको समझने की कोशिश करें तो गैमीट्स मिलते हैं, गैमीट्स फ्यूज़ होते हैं, तो शुक्राणु और अंडाणु से आपका स्पर्म और ओवा जब फ्यूज़ होते हैं तो जाइगोट बनता है। अब जो भी गैमीट फ्यूज़ हो रहे हैं, गैमीट के फ्यूज़ होने से जाइगोट बना। ये जाइगोट जो है वो बॉल ऑफ सेल्स है, वो आपस में बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड करके एक बॉल ऑफ सेल्स बना लेगा। इसको हम एम्ब्रियो कहते हैं। ये एम्ब्रियो यूट्रस की वॉल पे जाके जुड़ने की कोशिश करेगा और फाइनली जब इसके अलग अलग पार्ट्स डिफ्रेंशिएट होने लग जाए, जैसे हाथ, पैर, सिर, ये अलग अलग ऑर्गन्स डिफ्रेंशिएट होने लग जाएं, उस पॉइंट पे हम बोलते हैं कि वो एम्ब्रियो अब फीटस कहलाएगा। और ये जो स्टेट है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेट है जो हम समझने की कोशिश करते हैं और ये ही डेवलपमेंट की एक पूरी प्रक्रिया है। ये फीटस यूट्रस में रहता है और फीटस के आसपास प्लेसेंटा से वो घिरा रहता है और इसी प्रोसेस में डेवलपमेंट की प्रक्रिया देखी जाती है। तो अगर हम हेन की बात करें या मुर्गी की बात करें तो उसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, एम्ब्रियो के आसपास एक हार्ड शेल, हार्ड कोटिंग बनती है और फाइनली एग आता है। अब ये एग जो है 3 हफ्ते तक बाहर सेका जाता है, जिसमें उसको जो उसकी मदर है वो उसको वार्मथ देती है और फाइनली वो चिक जो है उस एग से या अंडे से निकलता है और उस प्रोसेस को हैचिंग कहा जाता है। तो ये एक और इम्पॉर्टेंट प्रक्रिया है जो हम यहाँ पर समझते हैं। अब जैसा कि हमने कहा, फर्टिलाइजेशन या निषेचन की प्रक्रिया दो तरीके से हो सकती है, इंटरनल या एक्सटर्नल, आंतरिक या बाहर। तो अगर हम देखें तो ऑर्गेनिजम्स को भी हम डिवाइड कर सकते हैं, या तो वो विविपेरस होंगे या ओविपेरस होंगे। ओविपेरस वो ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें आप एग्स देखेंगे और विविपेरस वो हैं जो यंग वंस को सीधे जन्म देंगे, जैसे ह्यूमन बीइंग्स, काउज, डॉग्स। जबकि ओविपेरस में आप क्या आएगा, हेन, मेंढक, मछली, बटरफ्लाई, लिजर्ड। तो ये सब आपके ओविपेरस ऑर्गेनिजम्स हो गए। जो ओविपेरस ऑर्गेनिजम्स हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि उनमें सिर्फ इंटरनल फर्टिलाइजेशन या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन ही हो। जैसा कि हमने देखा, ओविपेरस मुर्गी भी है और मेंढक भी है। मेंढक में बाह्य निषेचन या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, मुर्गी में इंटरनल फर्टिलाइजेशन या आंतरिक निषेचन की प्रक्रिया देखी गई है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है जो आपको समझना ज़रूरी है कि ज़रूरी नहीं है कि ऑर्गेनिज्म अगर ओविपेरस है तो वो इंटरनल फर्टिलाइजेशन या एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन ही होगा, वो इंटरनल भी हो सकता है, एक्सटर्नल भी हो सकता है। हमने अभी अभी दोनों के केस देखे हैं। अब लैंगिक प्रजनन से हम चलते हैं अलैंगिक प्रजनन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तरफ। तो अमीबा और हाइड्रा इसका क्लासिक एग्जाम्पल है। जब हम लैंगिक प्रजनन की बात करते हैं तो जो जनरेशन्स होती हैं उसमें वेरिएशंस बहुत ज़्यादा होते हैं, मतलब जो ऑफ स्प्रिंग है, जो नई जनरेशन है, वो पेरेंट्स से रिजेंबल करे उसके चांसेस कम होते हैं क्योंकि वेरिएशंस बढ़ जाते हैं। जबकि जो अलैंगिक रिप्रोडक्शन है या प्रजनन है उसमें वेरिएशंस कम पाए जाते हैं, जैसे अमीबा, हाइड्रा। अमीबा में हम बोलते हैं कि बाइनरी फिजन प्रोसेस होता है। बाइनरी फिजन प्रोसेस का मतलब ये है कि एक न्यूक्लियस है वो दो में डिवाइड होता है और इक्वल दो ऑर्गेनिजम्स जो कि अमीबा जैसे ही दिखते हैं वो रेप्लिकेट से हो जाते हैं। इसको बाइनरी फिजन कहा जाता है। हाइड्रा में बडिंग का प्रोसेस होता है। हाइड्रा के साइड से एक छोटा सा बड निकलता है, जैसे अगर आप पेड़ के केस में ले तो आप बड या कली समझेंगे, उसी तरीके से एक छोटा सा हाइड्रा जन्म लेता है और वो हाइड्रा बड़ा होकर धीरे धीरे अलग हो जाता है। इसी तरीके से यीस्ट में भी यही प्रोसेस होता है। अब हम बात करते हैं क्लोनिंग की। क्लोनिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एग्जैक्टली सेम कॉपी आप बना सकते हो। तो अगर आज चाहें तो मेरे जैसे 5 लोग यहाँ पर हो सकते हैं क्लोनिंग की प्रक्रिया के द्वारा। तो इसमें कई सारे एथिकल इश्यूज हैं जो कि डिबेटेबल हैं, तो हम उन कंट्रोवर्शियल इश्यूज़ को आज फोकस नहीं करेंगे। हम ये कॉन्सेप्ट समझते हैं कि ये क्लोनिंग की प्रक्रिया होती कैसे है। तो सबसे पहले 1996 में इयान विलमेट ने रोसलिन इंस्टीट्यूट एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में इस प्रक्रिया को लिया और इसमें उन्होंने दो तरीके की भेड़ ली, एक थी ब्लैक फेस ईव और दूसरी थी फिन डॉर्सेट। तो ब्लैक फेस ईव जो उन्होंने ली उसका उन्होंने एग लिया या अंडाणु लिया, और जो फिन डॉर्सेट थी उसका न्यूक्लियस लिया मैमरी ग्लैंड से। अब इस ब्लैक ईव के न्यूक्लियस को हटा दिया गया और फिन डॉर्सेट के न्यूक्लियस को इसमें रख दिया गया। ये ज़रूरी है कि जो भी जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है वो न्यूक्लियस के द्वारा कैरी होती है, जो भी क्रोमोसोम जीन्स की इंफॉर्मेशन होती है वो न्यूक्लियस के द्वारा कैरी होती है। क्योंकि ब्लैक फेस ईव का न्यूक्लियस ही हटा दिया गया, उसमें ब्लैक फेस ईव का कोई भी कैरेक्टर नहीं आएगा या कोई भी जेनेटिक कंटेंट नहीं आएगा, सारा का सारा कंटेंट फिन डॉर्सेट का होगा। और इसकी प्रक्रिया के द्वारा आपको दूसरी ऐसी की ऐसी फिन डॉर्सेट देखने को मिली। तो ये एक प्रोसेस था जिससे पहली बार क्लोनिंग की प्रक्रिया सक्सेसफुली की गई। डॉली नामक शीप बनी और ये डॉली शीप जो है 2004 में लंग डिजीज़ की वजह से जीवित नहीं रह पाई, पर डेफिनेटली एक बहुत बड़ा रिमार्केबल अचीवमेंट था साइंस के डेवलपमेंट में। दूसरा हम यहाँ पे बात करते हैं मधुमक्खी की। अभी मधुमक्खी का छत्ता तो आपने अक्सर देखा होगा, हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर हम उसको कहते हैं, और उसमें बहुत सारे मधुमक्खी रहते हैं। जो एक मेन मधुमक्खी होती है उसको क्वीन भी कहते हैं और बाकी सारी वर्कर मधुमक्खियाँ उसकी सहायक मधुमक्खियाँ होती हैं। वो सब इस तरीके से कोशिश करती हैं कि उस मधुमक्खी के छत्ते का टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास बनाए रखा जाए, ताकि जो एग्स हैं वो अच्छे से इंक्यूबेट कर सकें और नए मधुमक्खियाँ आ सकें। सिर्फ क्वीन भी जो है वो एग्स देती है और अगर वो एग फर्टिलाइज हो जाते हैं तो वो फीमेल्स बनते हैं, अगर वो फर्टिलाइज नहीं हो पाते हैं तो वो मेल्स बनते हैं और मेल को ड्रोन भी कहा जाता है, जो कि मुख्यतः वर्कर भी है, जो कि छत्ता बनाने का कार्य और बाकी सारा जुड़ा हुआ कार्य देखती है ताकि क्वीन बी को सारी सुविधाएं मिल सकें। तो ये एक महत्वपूर्ण स्टडी थी जो हमने यहाँ पर देखी। तो इस अध्याय में हमने मुख्यतः प्रजनन के बारे में समझने की कोशिश की है। आगे विज्ञान के और महत्वपूर्ण अध्याय लेके आएंगे और अगर आपको इसी टॉपिक में और इंटरेस्ट है तो जेनेटिक्स का हमने कक्षा 10 का अध्याय लिया है जिसमें हमने वेरिएशंस के बारे में डिटेल में समझाने की कोशिश की है, तो आप उस अध्याय को ज़रूर समझ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, जुड़े रहिए चैनल पे।